एक पैसन आया है बुलेंसर के एक वकील साव हैं जो बहुत ज़्यादा सामाजिक हैं और धम्मिक हैं उनके एक मित्र हैं वो भी बहुत ज़्यादा सामाजिक और धम्मिक हैं ओम नमो बुद्ध है क्या है उन्होंने जो भोट भासा के अंदर ओम बना रहतेता है उसका एक चित्र भी भेजा है और जिग्यासा उनकी काफी ज़्यादा है जो महासांगिक लोग हैं खास और से जो जिनको तिबबत का छेत बुड़ा जाता है या तिबबत से आगे चीन और चीन से आगे तक वो महायान की प्रेक्टिस करते हैं जिसमें दस नियम नहीं आते अब तो नियम और भी ज़्यादा हो सकते हैं जैसा मैंने महायान और ही यान के अंतर में आपको बताया वहाँ बोधी सब्द की मानेता ज़्यादा है उनका भोट भासा में एक मंत्र है ओम, मनी, पदमे, हूम अगर आप नेट पर सर्च करेंगे ओम, मनी, पदमे, हूम तो वो कई बार ऐसे बोलते हैं ओम, मनी, पम में हूम, मनी, पम में हूम ये उनका एक मंत्र है जिसको वो संगीत के साथ में बड़ा खूसवत बनाके चारों तरफ लिखते भी है और बोलते भी है गाडियों के पीछे भी अक्सर आपने कारों के बीछे ये बाइक पे जो पंसील के रंग है उनमें छपा हुआ भोर्ट भासा में बैनर देखा होगा जो उनका बहुत ज़्यादा चलता है और लोग उसको घर-घर में जगे-जगे लगाते है पाली भासा के अंदर जो ओम सब्द है या ओमक सब्द है उसका मतलब है inferior या निचली रिंक वाला जिसका rank कम होता है उसको बोलते हैं ओम या ओमक ऐसा dictionary के अंदर साफ साफ आज के अंदर दिखाई देता है ओम जो सब्ध है जो वहाँ लिया इसका साब्दिक अर्थ या जो सद्ध का अर्थ है वो कहीनी मिलता ये टंकार वाले सब्ध होते हैं जैसे अग उंग जुंग पुंग उंग इन में टंकार खुली होई है जो ओम सब्ध है उसमें टंकार बंद है जैसे कहते हैं ओम मैं पे आके टंकार बंद हो जाती है ओ तक टंकार कितनी लंबी आप खीश सकते हैं जैसे ओम जैसे ही आप मैं लेके आएंगे आधा मैं है वैसे ही टंकार बंद हो जाती है मगर जो निगहित वर्ड है पाली के अंदर या जो बहुत ज़्यादा सब्द चलते हैं जो एशिया के अंदर उपर की तरफ जिसमें अंग, चुंग, जुंग, मुंग, पुंग, टुंग, सुंग ये जो चलते हैं इसमें टंकार खुरी रहती है जैसे निगहित जो सब्द है पाली के अंदर उसमें टंकार है अंग, बुद्धं, बुद्धं अगर बोलेंगे बुद्धं तो ये संसकायत वर्ड हो जाता है जिसमें निगहित हटा के हलंत लगाया गया है हलंत अवाज को बंद कर देता है अम, सब्द का अपना कोई अर्थ नहीं है मनी माने होता है रत्न, जोयल और पदम माने होता है कमल और अगर पद में लग कर देते हैं तो इसका मतलब है कमल से और हूं का मतलब भोड़ भाशा में संभ़ब्ध्य है यानि कि अम, मनी, कमल से है ऐसा इसका सब्द है कमल जो शब्द है जो पृतिक है वो भग्नमान बुद्ध के बर्थ का पृतिक है यानि जो कमल का फूल है अगर कहीं आता है तो इसका मतलब भग्नमान बुद्ध के जब पैदा हुए थे पूरी व्यपस्दा में कहीं भी ओम सब्द का जिकर नहीं है नहीं किसी साहित्त में ओम आता है। किस सब्द में लिया है कैसे लिया है मैंने कई बार कई लोगों से जो भोट भासा के जानकार हैं या जो तिबबत के भिक्कू हैं जिनको लामा बोलते हैं उनसे पूछा कोई इसपस्ट जवाब या इसपस्टिकरण वो ठंग से नहीं दे पाए और भोट भासा मुझे आती न मात्रा लिखते हैं वो मात्रा भी पाली के अंदर नहीं है यानि कि जो आन वाली जो मात्रा है जिससे आंख बोलते हैं आंख वाली जो मात्रा है उपर जो लगती है चांद बिंदु वाली वो मात्रा पाली के अंदर नहीं है तो यह तो इसपस्ट है कि ओम पाली का सब्द स बताया गया कि जब आप विपस्ना करें तो आप किसी माध्यम का इस्तमाल करें या किसी सब्द का उच्चारण करें या कोई सब्द का आप बार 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 उसको रिपीट करेंगे तो आपका ध्यान लगेगा बेशिकली बुद्ध की विपस्ना में सिर्फ सांस को माध्यम बनाया जाता है सांस को माध्यम बनाके विपस्तना में मन को कंट्रोल किया जाता है इसलिए क्योंकि अगर हम किसी और माध्यम को या किसी आवाज को या किसी टंकार को सबोर जैसे मैं यहां कहने लगूं अब वेपस्णा में बैठूँ और मैं यहां अंग की आवाज निकाल के बैठूँ या टंग की या मंग की या जंग की तो मेरा सारा ध्यान उस आवाज पर जाएगा मैं अपने मन को कंट्रोल नहीं कर पाऊँगा मन आवाज के साथ दोड़ेगा फिर आवाज को हटाना मुस्किल हो जाएगा इसलिए बुद्ध ने जब सारी वेपस्णा की सारी मैटिसन किया तो अंत में उन्होंने जो 11 साल की उमर में खुद स्वभाविक रूप से नेचुल रूप से जामन की पेड़े के नीचे जो वेपस्णा की थी वही उन्हें रीकॉल हुई और उसमें उन्होंने अपना सांस देखा और वो घहरे ध्यान में उत्रे तब जाके उन्होंने नाम रूप का प्रत्रत समुद्पाद का अभी धम का ये सद्धानत को निकाला बहार जो नेचर के अंदर पहले से ही था इसलिए ओम आवाज या ओम शब्द में ये कहना कि ये धम का है या नहीं है इसमें कोई फायदा नहीं होने वाला क्योंकि जो आदे धम के लोग हैं जो उधर की साइड में इसको खूब मानते हैं खूब इसको जब करते हैं मानने से या ना मानने से हानी नहीं है Basically, आप कितने सब्द आपने जोड़े या कितने इसमें घटाए, आप क्या करते हैं, क्या नहीं करते हैं, बात यह है कि आप धम को कितना जानते हैं, और उससे भी बड़ी बात यह है कि आप धम की practice कितना करते हैं, धम शुद्ध रूप में है, उसको सिर्फ देखने के लिए अच्छा चस्मा चाहिए, अच्छी आँख चाहिए, एक अच्छा अनुभब चाहिए, वेतनाव को अगर आप समझ सकते हैं, उनको अगर आप पढ़ सकते हैं, उनको आप अगर बदल सकते हैं, उनको आप कंट्रोल कर सकते हैं, तो धम आप उतनी जल्दी सीख सकते हैं, जित कर दो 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 को